हाय बच्चों, मेरी आवाज़ आ रही है सबको? एक मिनट ज़रा चेक कर लें। आ रही है, ठीक है। कैसे हो सभी? Welcome back to the channel. My name is Upasana Mongia. Continue करेंगे आपका another chapter today, another topic today, that is how do organisms reproduce में एसेक्सुअल reproduction हमें आगे कंटिन्यू करना है, ठीक है। So let us start without any further delay. बच्चा पार्टी शेयर कर रही हूँ टेलीग्राम चैनल पे एक बार। हम्म, हम्म, हम्म। ऑलराइट, तो बच्चों याद करो कल हमने कहाँ तक पढ़ लिया था। हमने ना एसेक्सुअल reproduction स्टार्ट कर दिया, हमने बेसिक चीज़ें पढ़ लिया, that what is the difference between asexual and sexual reproduction. Alright, so time for introduction. My name is Upasana Mongia, your biology educator. I am here with more than 4+ plus years of teaching experience and I have also done research work in molecular biology. चलो बेटा स्टार्ट करते हैं। How do organisms reproduce? हमने reproduction की डेफिनेशन पढ़ ली, डीएनए कॉपिंग कैसे होता है हमने ये भी देख लिया। Hi Aarti, how are you? We have also studied what is the difference between asexual and sexual reproduction. We have also seen the types of asexual reproduction. पहले हमने फिजन पढ़ लिया, टाइप्स ऑफ फिजन भी पढ़ चुके हैं हम, then, uh, multiple fission and all. Fragmentation हमने दूसरा स्टेप पढ़ लिया था। हाय हिमेश मीना। देन हमने रीजनरेशन की बात भी कर ली थी, डिफरेंस भी कर लिया रीजनरेशन और फ्रेगमेंटेशन का। Then we have also studied budding क्या होता है, then we have also studied spore formation क्या होता है। वेजिटेटिव प्रोपोगेशन हमें स्टार्ट करना है आज। क्या होता है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन? देखो ये ना एक तो प्लांट्स करते हैं और ये एसेक्सुअल reproduction में ही आता है क्योंकि प्लांट्स, अ, यहाँ पर एक ही सिंगल प्लांट ही यूज होगा, there is nothing like male and female, और सीड भी यूज नहीं कर रहे हैं। इनफैक्ट सीड तो तभी बनेगा ना जब मेल और फीमेल गैमीट फ्यूज होगा और एक सीड बनाएगा। यहाँ पर हम सीड फॉर्मेशन कर ही नहीं रहे हैं, हम सिर्फ एक ही पेरेंट प्लांट से नए नए प्लांट के पार्ट्स बना, नए नए पौधे बना रहे हैं, ठीक है। अब वो कैसे करेंगे, हम प्लांट के पार्ट्स का इस्तेमाल करेंगे, जैसे लीफ का इस्तेमाल कर लिया, स्टेम का इस्तेमाल कर लिया, रूट का इस्तेमाल कर लिया। तो बेसिकली पेरेंट प्लांट के आप अलग-अलग पार्ट्स का इस्तेमाल करो, उससे आप नया प्लांट बना दो, ठीक है। हाँ, प्लांट के पार्ट से न्यू प्लांट, सीड नहीं होना चाहिए, चाहे आप उसकी स्टेम लो, चाहे आप उसकी रूट लो या फिर आप उसकी लीफ लो। दो टाइप्स कौन कौन से हैं, एक है natural artificial, natural vegetative propagation और दूसरा है आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन। देखो नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन है, नाम में ही आ रहा है नेचुरल, यानी कि नेचर में अपने आप हो रहा होगा।
आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन बेटा नाम से ही पता चल रहा है आर्टिफिशियल है, यानी कि ह्यूमंस की इंटरफेरेंस है, ह्यूमन बींग्स कर रहे होंगे, फार्मर्स कर रहे होंगे इसको। तो देखो natural artificial vegetative propagation, natural vegetative propagation कैसे होता है? स्लाइड आगे क्यों नहीं बढ़ रही है मेरी? हाँ अब ठीक है। नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन कैसे होता है? It is without any human help, है ना, अपने आप नेचर में हो रहा है, लीफ से, रूट से, स्टेम से। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मान लो आपको कोई ब्रायोफाइलम का प्लांट दिख जाए, तो ब्रायोफाइलम का जो लीफ है बेटा, that has so many buds on it. अब अगर वो बड वाला पत्ता पेड़ से गिरकर नीचे सॉइल में आ जाएगा तो उस सॉइल से पूरा का पूरा नया ब्रायोफाइलम का प्लांट ग्रो कर जाएगा। हमने ब्रायोफाइलम का सीड इस्तेमाल नहीं किया, ब्रायोफाइलम की लीफ की हेल्प से पूरा का पूरा नया प्लांट ग्रो कर जाएगा। So this is the advantage. सबसे पहले आपको पढ़ने हैं स्टेम के बारे में, नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन स्टेम से कैसे होता है। पोटैटो सबने खाए हैं, रोज खाए हैं, परेशान भी हुए तुम पोटैटो खाकर। कभी ध्यान से देखा हो तो पोटैटोज में ना ऐसे आउटग्रोथ निकल जाती है, इसको हम बड या फिर आई बोलते हैं। अब क्या करना है, क्योंकि नेचुरल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन है तो नेचर में क्या होता है, यही इसी वाली बड से एक नई स्टेम, नई रूट, नई लीफ ग्रो करना शुरू कर सकती है। यानी कि एक सिंगल पोटैटो से कितनी सारी नई ऐसे प्लांटलेट्स ग्रो कर जाएंगी, नई स्टेम, नई रूट, नई लीफ ग्रो कर जाएगी, एंड इसी से बेटा पूरा का पूरा नया पोटैटो का प्लांट ग्रो कर जाएगा। So this is the perfect example of stem. Stem से नया प्लांट ग्रो कर रहा है। जैसे नेचुरली ग्रो तो कर रही हैं बहुत सारी चीजें, कुछ स्टेम से कर रही हैं, कुछ लीफ से कर रही हैं, कुछ रूट से कर रही हैं। तो स्टेम का जब आपसे एग्जाम्पल पूछा जाएगा तो you will remember जो पोटैटो हमारे घरों में होता है that has eyes on it, उस आईज के ऊपर काफी सारे सेल्स ग्रो कर जाते हैं एंड वहां से उसकी नई स्टेम, नई रूट, नई लीफ भी ग्रो कर सकती है और पूरा नया पोटैटो आ सकता है। देन अंडरग्राउंड स्टेम के और एग्जाम्पल्स हैं। बड आपने एक पढ़ लिया पोटैटो का एग्जाम्पल, जिंजर, गार्लिक और ट्यूलिप, इनके ऊपर भी ना बर्ड्स होती हैं, इनकी स्टेम के ऊपर भी बर्ड्स होती हैं और वो बर्ड्स नया नया प्लांट ग्रो करा सकती हैं। उसके बाद रूट का एग्जाम्पल कौन सा है? Sweet potato, if you have heard about it, sweet potato, शकरकंदी जिसको हम बोलते हैं। ये स्वीट पोटैटो भी नेचुरली ग्रो कर सकती है, अपने आप ग्रो कर सकती है, बट इसकी रूट्स के ऊपर बड होते हैं बेटा, इसकी रूट्स के ऊपर बड होते हैं और वो डिटैच करते हैं पेरेंट प्लांट से और नया प्लांट ग्रो करा सकते हैं।
तो मेन जो आप नॉर्मल पोटैटो खा रहे हो, हमारे घरों में जो पोटैटो हर टाइम मिलता है जिसकी सब्जी बनती है आलू मटर and mix veg and all, that aloo has buds और आईज उसके ऊपर, जो बेसिकली एक स्टेम है एंड स्टेम के ऊपर बड्स ग्रो कर रही है। जो शकरकंदी हम खाते हैं विंटर्स में, उसकी रूट के ऊपर बड्स होती है और वो बड पूरा का पूरा नया स्वीट पोटैटो का प्लांट ग्रो कर सकता है। देन लीफ, लीफ में कौन से एग्जाम्पल्स आते हैं? एक तो आ गया ब्रायोफाइलम और दूसरा आता है कलांशो। तो इसमें जो पेरेंट प्लांट की लीफ है ना, उसी लीफ के मार्जिन के ऊपर ऐसे बड्स प्रेजेंट होती है और ये बड पूरा का पूरा नया प्लांट ग्रो करने में हेल्प कर सकते हैं, पूरा का पूरा ब्रायोफाइलम और कलांशो ग्रो करने में हेल्प कर सकते हैं। So these are the certain advantages of natural vegetative propagation. अब फार्मर्स को जब पता चला कि यार इस तरीके से भी ग्रोथ हो सकती है, इस तरीके से भी नए प्लांट पार्ट बन सकते हैं, तो फार्मर्स ने ना इसको आर्टिफिशियली करना शुरू कर दिया। मतलब यहाँ पर हमें वेट क्यों करना है कि नेचुरली जब पत्ता गिरेगा उसके बाद ब्रायोफाइलम गिरेगा। अगर मुझे अपने घर में ब्रायोफाइलम का पौधा चाहिए तो यार मैं अपने दोस्त के घर से क्या करूंगी, या जहां भी मुझे ब्रायोफाइलम दिखेगा वहां से पत्ता तोड़ूंगी और अपने गमले में लगा लूंगी। तो इसमें मेरा इंटरफेरेंस हो गया, मैं कर रही हूँ इस काम को, तो ये आर्टिफिशियल तरीके से हो गया। फार्मर्स ऐसा काम करते रहते हैं। अगर मुझे ब्रायोफाइलम ग्रो करना है तो मुझे सीड्स की जरूरत नहीं है, मैं इसी वाले पत्ते को उठाऊंगी और सॉइल के अंदर डाल दूंगी, पूरा का पूरा नया ब्रायोफाइलम ग्रो कर जाएगा यार, हो गया ना फायदा। Next is artificial vegetative propagation, वही जो मैंने बताया कि ह्यूमन बींग्स के इंटरफेरेंस के साथ होगा, ये हम खुद कराएंगे। जल्दी होता है इससे ग्रोथ, मतलब सीड से हम नेचुरली वेट कराएं कि यार ग्रोथ होगी ग्रोथ होगी। अगर आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन कर देंगे तो बहुत ही कम समय में नया फूल नया प्लांट तैयार हो जाएगा। ये गार्डन्स और नर्सरीज में इस्तेमाल किया जाता है। नर्सरी समझते हो, ये वो नर्सरी क्लास नहीं है जिसमें तुम छोटे थे तो पढ़ते थे। नर्सरीज होती है वो एरियाज जहाँ पे हमें प्लांट के छोटे छोटे पौधे मिल जाते हैं, है ना। ब्लैक कलर के ऐसे छोटे छोटे पैकेट से होते हैं, उसके अंदर सॉइल होती है, उसमें से छोटा सा पौधा होता है, आप उसको ले आते हो अपने घर में, गमले में उसको फिट कर देते हो और मिट्टी डाल देते हो और वो बड़ा हो जाता है। That place is known as nursery, जहाँ पे हमें पौधे मिलते हैं। गार्डन्स, वही हमारे घर के बाहर के गार्डन्स की बात हो रही है। नाउ आर्टिफिशियल वेजिटेटिव प्रोपोगेशन में सबसे पहले आता है कटिंग। नाम से ही पता चल रहा है कटिंग, तो हम किसको कट कर देंगे? हम रूट को कट कर सकते हैं, हम स्टेम को कट कर सकते हैं, हम लीफ को कट कर सकते हैं, है ना। जैसे अगर एलोवेरा ग्रो करना है मुझे अपने घर में, तो मैं अपने पड़ोसियों के घर से एलोवेरा की एक छोटी सी स्टेम को कट करके ले आऊंगी। मुझे रोज को अपने घर में ग्रो करना है तो मैं किसी से रोज की स्टेम को कट करके ले आऊंगी। मुझे रोज के सीड्स की जरूरत नहीं है, मुझे एलोवेरा की सीड्स की जरूरत नहीं।
एंड वो पूरा का पूरा नया प्लांट मेरे गमले में ग्रो कर जाएगा। और कौन कौन से एग्जाम्पल्स है बेटा? Bougainvillea, chrysanthemum, grapes, sugar cane, banana, cactus, ये सारे के सारे स्टेम कटिंग की हेल्प से ग्रो कर सकते हैं। उसके बाद रूट कटिंग के examples, there is raspberry, blackberry, dahlia, fig and lilac. All these are examples of cutting, but root cutting, इसमें आप रूट को कट करोगे तब जाकर अपने घर पे इसका गमला लगा सकते हो। जैसे अगर मुझे रास्पबेरी अपने घर पे चाहिए तो I will cut the root of the parent plant, ठीक है। So these are certain NCERT वाले एग्जाम्पल्स जिससे क्वेश्चंस बनते हैं। देन नेक्स्ट आता है बेटा लीफ कटिंग। लीफ कटिंग भी पॉसिबल है, लीफ कटिंग के भी वही एग्जाम्पल्स रहेंगे, ब्रायोफाइलम एंड कैलांचो। अगर मुझे अपने घर पे ब्रायोफाइलम चाहिए तो मैं मेन पेरेंट जहाँ मुझे ब्रायोफाइलम मिलेगा उसकी लीफ को कट करके अपने पॉट में लगा दूंगी और पूरा न्यूट्रिशन देकर अपने गमले में उसको ग्रो करना शुरू कर दूंगी। नेक्स्ट आता है लेयरिंग। लेयरिंग क्या होता है? लेयरिंग नाम से पता चल रहा है लेयर्स बन रही है, बट हम किसकी लेयर बना रहे हैं? हम सॉइल की लेयर बना रहे हैं। मान लो हमारे पास ना एक पेरेंट प्लांट है, अब मैं क्या करती हूँ, उसके अंदर बहुत सारी स्टेम्स निकली हुई हैं, जस्ट लाइक दिस। इस वाले को देखना सबसे पहले, इसकी बहुत सारी ऐसे ब्रांचेस निकली हुई हैं पेरेंट प्लांट से। तो मैंने क्या किया, उसकी एक ब्रांच को पकड़ा और उसको किसी तरीके से सॉइल में गाड़ दिया और एक चीज लगाकर सपोर्ट भी कर दिया, अटैच भी कर दिया उसको। ना थोड़े टाइम बाद आई विल सी कि यार उसी जगह से नई स्टेम, नई रूट, नई लीफ ग्रो करना शुरू कर देंगी। तो ये कितना बड़ा एडवांटेज है ना, नई स्टेम, नई रूट, नई लीफ ग्रो करना शुरू कर देंगी उस स्टेम से जो कि पेरेंट के पास थी। अब इसके पास चार पांच स्टेम्स हैं, ऐसे सारी चार पांच स्टेम को मैं जगह जगह लगा दूंगी तो वहां पे नई प्लांट ग्रो कर जाएगा। This is example of simple layering. फिर आता है बेटा माउंड लेयरिंग। माउंड लेयरिंग में क्या होता है कि आप सॉइल को इकट्ठा करके ऊपर की तरफ ले आते हो। अभी मान लो सिर्फ ग्राउंड लेवल पर सॉइल है, आपको सॉइल को उठाना है और स्टेम के ऊपर की तरफ उसको, जैसे आप एक वो नहीं बनाते, कासल नहीं बनाते मिट्टी में जब हम खेलते हैं तो हम ऐसे घर सा नहीं बना देते, सेम तरीके से आपको मिट्टी सॉइल के लेवल से उठानी है और ऊपर तक इकट्ठी कर देनी। उससे क्या होगा, ये जो आपको तीन यहाँ पर मेन स्टेम दिख रही है, उसी स्टेम के नीचे आपको और रूट्स दिखनी शुरू हो जाएंगी और बेटा यहाँ से और स्टेम निकलनी शुरू हो जाएगी। क्या आपको मेरी वीडियो में चिड़िया का शोर आ रहा है? अगर आ रहा है तो I am really sorry, my window is open actually. हाँ, तो इस तरीके से देख रही हो कि नए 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 स्टेम्स ग्रो करते जा रहे हैं। अब इससे एक तो प्रोडक्टिविटी बढ़ गई, प्रोडक्शन बढ़ गई यार, मतलब पहले आप सिर्फ एक ही पेरेंट प्लांट से काम चला रहे थे, अब आप बहुत सारे प्लांट्स को ग्रो कर सकते हो। लेयरिंग का परफेक्ट एग्जाम्पल है जैस्मीन, वही जैस्मीन जिसका शैम्पू भी आता है।
जैस्मीन यूज होता है इसके अंदर। Hi Aman, how are you? Now another example of layering is air layering. Air layering में क्या करते हैं कि अब आपको ना सॉइल को उठाना है, मतलब बहुत ऊंचे ऊंचे अगर कोई प्लांट्स है जिनकी स्टेम को आप नीचे जमीन में गाड़ नहीं सकते तो आप सॉइल को ऊपर ले जाते हो। आप सॉइल उठाओ और आप उसको स्टेम के आसपास ऐसे पैक कर दो जैसे आपको पिक्चर में दिख रहा है। पॉलिथीन के हेल्प से करते हैं कुछ लोग, क्लोथ का इस्तेमाल करते हैं उसको लपेटने के लिए, तो उसको अच्छे से पैक कर दिया बेसिकली। अब थोड़े टाइम बाद हम देखेंगे कि जो हमारी पेरेंट स्टेम है ऊपर की तरफ, वहां से अपनी नई रूट, नई स्टेम, नई लीफ निकल रही है। अब हम उसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, हम वहां से उसको कट कर देंगे और फिर से हमारे सॉइल के अंदर लगा देंगे। तो ऐसे फार्मर्स काफी बार वेजिटेटिव प्रोपोगेशन करते रहते हैं और यार उनको तो फायदा हो गया, डबल ट्रिपल चार गुना पांच गुना दस गुना फायदा हो जाता है उनको, क्योंकि उनकी एफर्ट्स के ऊपर डिपेंड करेगा ना कि वो कितना वेजिटेटिव प्रोपोगेशन कर रहे हैं। डाउट्स हैं? हाँ पूछो। Grafting is another method. अच्छा ये जो आपको फुटेज दिख रही है ना यहाँ पर, ये लेयरिंग की है बेटा। अब आप इसको ध्यान से देखना, इन्होंने लेयरिंग करने से पहले क्या किया, इन्होंने ना स्टेम को पहले से छीला, मतलब पहले जो उसकी आउटर स्किन है, उसकी आउटर कैम्बियम है, उसको हटाना होता है, क्योंकि बाहर वाली जो लेयर है उसके अंदर ज्यादा हॉर्मोन्स और सेल्स नहीं पड़े हुए, उनका काम, काम सिर्फ और सिर्फ प्रोटेक्शन का है। तो आपको सबसे पहले बाहर वाली लेयर को पील करना होगा, कैम्बियम को हटाना होगा, उसके बाद आपको सॉइल ऐसे इसके ऊपर अटैच करनी है। अब ध्यान से देखना, इन्होंने ब्लेड से बाहर वाली स्टेम को शार्प किया, फिर मिट्टी को ले आए और एक टूल से मिट्टी को आसपास बांध दिया, फिर इसके ऊपर ये पॉलिथीन से रैप कर देंगे। इस तरीके से करा होता है। अमन, टैडपोल फ्रॉग के बच्चे को बोलते हैं। फ्रॉग का जो बच्चा होता है, फ्रॉग एग्स देता है ना, बट एग से सीधा वो एडल्ट फ्रॉग तो नहीं बन जाएगा, बीच में वो स्विम करते हुए छोटे छोटे टैडपोल जैसे स्ट्रक्चर्स दिखते हैं, just like this. Tadpole looks like this Aman. Frogs के बच्चों को बोलते हैं। बच्चों आगे हमें पढ़ना है ग्राफ्टिंग। ग्राफ्टिंग क्या होता है? लेयरिंग पढ़ लिया आपने, अब ग्राफ्टिंग में क्या करना है देखो, मेरे पास मान लो, मेरे पास मान लो एक स्टेम है। Ammonotelism, these are the ammonotelic organisms जो एक्सक्रीशन में अमोनिया रिलीज करते हैं, जो एक्सक्रीशन में अमोनिया रिलीज करते हैं ना उसको बोलते हैं।
हम्म आई जस्ट कंफर्म जो आ, वही अमो, अमोनिया जो एक्सक्रीट करते हैं ना उनको अमोनोटेलिक organisms बोलते हैं। एंड इसके एग्जाम्पल्स बहुत ही पानी में रहने वाले organisms हो गए जैसे कि cnidarians, there are so many जो छोटे हमने प्लाज्मोडियम वगैरह पढ़े उनका वेस्ट मटेरियल किस फॉर्म में होता है? अमोनिया की फॉर्म में होता है, ठीक है। सी एनिमोन्स वगैरह जो होते हैं ना इनका वेस्ट मटेरियल भी अमोनिया ही होता है। ग्राफ्टिंग पढ़ ले आप। मान लो ये मेरा एक मेन स्टेम है, एक मेरा शुगर केन का, हाँ, यूरियोटेलिज्म यूरिया रिलीज करते हैं, यूरिकोटेलिज्म यूरिक एसिड रिलीज करते हैं। मान लो ये शुगर केन का मेरा एक प्लांट है या फिर कोई भी एक प्लांट है, ठीक है। ये इतनी अच्छी ग्रोथ नहीं कर रहा है, ये इतने अच्छे से डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं रखता है। मेरे फ्रेंड के फील्ड के अंदर भी यार सेम तरीके का ही प्लांट है, बस कि उसकी प्रोडक्शन और क्वालिटी बहुत ही ज्यादा अच्छी है, उसमें डिसीज भी नहीं लगते। तो मैं चाहूंगी ना कि उसकी फ्रेंड के, मेरे फ्रेंड के जो फील्ड के अंदर सारी क्वालिटीज हैं वो मेरे वाले प्लांट के अंदर भी आए। तो मैं ग्राफ्टिंग कर सकती हूँ। मैं क्या करूंगी, अपने वाले प्लांट की स्टेम को ऊपर से कट कर दूंगी, ये हिस्सा मैं हटा दूंगी यहाँ से, ठीक है। एंड मेरे पास सिर्फ और सिर्फ रूट वाला हिस्सा रह जाएगा जिसको हम स्टॉक बोलेंगे, रूट वाले हिस्से को स्टॉक बोलेंगे। अब मैंने अपनी फ्रेंड की ऊपर वाली स्टेम जो उसकी फील्ड थी उसको स्टेम को कट किया और मैं ले आई और मैंने अटैच कर दिया मेरे मेन प्लांट से। मैंने इसको अटैच कर दिया मेरे मेन प्लांट से। देखो यहाँ पर स्टेम को कट किया जा रहा है बेटा, उसमें आप अलग-अलग तरीके से कट लगाते हो, बाहर वाली कैम्बियम लेयर को भी हटाना पड़ता है, इस तरीके से स्टेम को कट किया जाता है एंड then उसको अटैच कर दिया जाता है। अब यहाँ पर जो नई स्टेम बन गई है, जो नई स्टेम बन गई है, यहाँ तक तो मेरी ओल्ड वाली थी जिसको हम स्टॉक बोलते हैं, ये ऊपर नई फ्रेंड से बोरोड वाली है, इसको स्कायॉन बोलते हैं, स्कायॉन। यहाँ पर आपने जो बांध दिया है थोड़े टाइम बाद देखोगे कि सेल्स जो है आपस में फ्यूज कर चुके हैं, ये एक नई सिंगल स्टेम बन गई है और इस पूरे प्लांट के अंदर इस स्कायॉन वाले सारे कैरेक्टरिस्टिक्स आ जाएंगे, good production, disease resistance, good quality, ये सारे के सारे कैरेक्टर्स पूरे प्लांट के अंदर आ जाएंगे। हो जाएगा ना मुझे भी फायदा, मेरे फ्रेंड को जिस तरीके से सारे डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स का फायदा हो रहा था सेम तरीके से मुझे भी यहाँ पर फायदा होने वाला है। इसी को ग्राफ्टिंग बोलते हैं और फार्मर्स इसका इस्तेमाल करते हैं। मेन रीजन ग्राफ्टिंग को इस्तेमाल करने का है डिजायरेबल कैरेक्टरिस्टिक्स। यार मैं चाहती हूँ मेरा प्लांट लंबा हो, पतला हो, कुछ फार्मर्स चाहते हैं उनका प्लांट छोटा हो और थिक हो, तो based on that they can you know use desirable characteristics by performing grafting.
Next comes advantages of vegetative propagation. यार क्यों करना है वेजिटेटिव प्रोपोगेशन, क्या फायदा है? ये एक क्विक और चीप मेथड है large number of plants produce करने के लिए। Which of the following molecules will become radioactive? Okay, which of the following तो बताओ। Getting back to this, quick and cheap method to produce large number of plants. Disease free plants इससे ग्रो हो सकते हैं। डिजायर्ड कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि अपनी इच्छा अनुसार वाले कैरेक्टरिस्टिक्स हम डाल सकते हैं। जेनेटिकली आइडेंटिकल प्लांट्स प्रोड्यूस होते हैं, यानी कि, अ, जैसे पेरेंट्स हैं। अब ये हमने ग्राफ्टिंग में प्लांट बनाया, इसकी जो नए प्लांट्स बनेंगे वो इसकी एग्जैक्ट कॉपी बनेंगे, इसका जो जेनेटिक कंपोनेंट है वही इसके सारे के सारे नए ऑर्गेनिजम्स नए प्लांट्स के अंदर आएगा। तो अगर ये बहुत अच्छा और बेस्ट क्वालिटी वाला है तो इसकी क्वालिटी सारे के सारे नए प्लांट्स के अंदर फैल जाएगी, तो फायदा हो गया, एडवांटेज हो गया वेजिटेटिव प्रोपोगेशन का। Survival rate is also 100%, यानी कि यार वेजिटेटिव प्रोपोगेशन करने के बाद 100% सारे के सारे जो प्लांट्स हैं वो सर्वाइव करते हैं। Aman, without the options I will not be able to answer this. Which of the following molecules start ही ऐसे हो रहा है ना, will become radioactive when the cells are exposed to light. Basically, जब आप periodic table पढ़ेंगे then there is a particular group of elements which show radioactivity. Have you heard of uranium? Uranium is the most radioactive element. Radioactive element क्या होता है? जो अपने अंदर से रेडिएशंस निकालता है and those radiations are clearly not good for us. Nuclear reactors के अंदर इन एलिमेंट्स का इस्तेमाल किया जाता है। तुम्हें पता है ना, न्यूक्लियर फिजन वगैरह जो करते हैं उसके अंदर इन एलिमेंट्स का इस्तेमाल किया जाता है। दे आर हाईली एनर्जेटिक, इनके अंदर बहुत ज्यादा एनर्जी होती है। क्या वेजिटेटिव प्रोपोगेशन के डिसएडवांटेज भी है, कोई नुकसान भी है? है कुछ नुकसान कि प्लांट्स ना अपनी स्ट्रेंथ को खो देते हैं टाइम के साथ। सीड्स का डिस्पर्जन हो ही नहीं रहा, सीड्स का डिस्पर्जन नहीं हो रहा है। रूट, स्टेम और लीफ को हम ज्यादा समय तक प्रिजर्व नहीं कर सकते। प्रिजर्व समझ रहे हो, समय ज्यादा लंबे टाइम तक, अ, हम स्टोर करके नहीं रख सकते हैं। जब आप किसी से बोरो करके आए हो स्टेम को, रूट को या लीफ को, तो आपको जल्दी ही उसको, अ, सेट करना होगा, नया पौधा लगाना होगा उसका। मम्प्स होता है बेटा, मप्स कुछ नहीं होता है, it is mumps basically, it is a type of skin disease if I am not wrong. It is not mumps, it is mumps. Hmm, virus से होने वाला है ये, सलाइवरी ग्लैंड को इफेक्ट करता है बेटा।
हाँ, it's mumps, right. Mumps is again a disease, virus से होने वाला डिसीज है। इसमें ना सलाइवरी ग्लैंड्स में स्वेलिंग आ जाती है। हमारे ये जो सलाइवरी ग्लैंड्स है ना, वायरस का इन्फेक्शन है बेटा, किसी को भी हो सकता है। एंड यहाँ पर जो हमारे सलाइवरी ग्लैंड्स प्रेजेंट होते हैं उनके अंदर स्वेलिंग आ जाती है basically. Next we are studying बेटा tissue culture. Is the picture clearly audible, visible? हाँ, दिख रहा होगा। पीकेयू डिसीज तो नहीं पता है मुझे अभी। आई डोंट थिंक आप सही लिख रहे हो। फिनाइल कीटोनूरिया, अरे बेटा this is actually a chronic disease, यानी कि ये बहुत लंबे टाइम तक रहता है, छोटी मोटी बीमारी नहीं है। And it is a genetic disorder. Genetic disorder यानी कि जन्म से होने वाली ये बीमारी है। एंड इसको समझने के लिए ना आपको जेनेटिक्स की कुछ बातें पता होनी चाहिए। मतलब, uh, it is because of some kind of absence of amino acids. Phenylalanine नाम का एक अमीनो एसिड वाला ग्रुप होता है, एंड अगर उसकी, uh, एब्सेंस हो जाए जन्म से ही, तब जाकर अमीनो एसिड एब्सेंट है तो सोचो वो प्रोटीन नहीं बन रहा है, एंड वो प्रोटीन की एब्सेंस की वजह से ये बीमारी हो जाती है। It is not in your syllabus if I am not wrong. PKU तो नहीं है आपके सिलेबस के अंदर। Moving ahead, now we are starting with tissue culture. What is tissue culture? Tissue culture को माइक्रो प्रोपोगेशन भी बोलते हैं। माइक्रो प्रोपोगेशन, हाँ तुम्हारे स्कॉलरशिप टेस्ट में। ओके ओके ओके, ये जब तुम जेनेटिक्स पढ़ोगे और जेनेटिक डिसऑर्डर्स पढ़ोगे ना बेटा क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ में, then you are going to study all these types of diseases. And, uh, PKU है आपके एक्चुअली फिनाइल कीटोन्यूरिया के नाम से है, बट अभी नाइन टेंथ में तुम्हारे सिलेबस में पता नहीं क्यों आ गया। स्कॉलरशिप टेस्ट में हो सकता है आया हो।
Tissue culture is grown in a suitable nutrient medium. Lab देख रहे हो, इस तरीके से लैब में ग्रो किया जाता है छोटे छोटे सेल्स को। वो सेल्स ग्रो करते हैं, डिवाइड करते हैं और बना लेते हैं callus. Callus is actually undifferentiated cells. Okay, I am going to show you how it works. इस पिक्चर को ध्यान से देखना। आपने क्या किया, किसी भी प्लांट का टिश्यू ग्रैब करना है, प्लांट का टिश्यू लेना है एंड उस टिश्यू से नए नए सेल्स बनाने की कोशिश करनी है। ये जो फर्स्ट आपको पिक्चर दिख रही है, इसमें एक पेट्री डिश है, उसमें बहुत सारे टिश्यूज डाले हुए हैं। कहीं स्टेम की टिप से, रूट की टिप से, लीफ की टिप से, अलग अलग जगह से बेटा टिश्यूज लिए होंगे and those tissues will develop and will form a root, a shoot. वो डेवलप करके ग्रो करके रूट और शूट बना लेगा एंड then हम उसको नर्सरीज में बेच सकते हैं, हमारे गार्डन्स में लगा सकते हैं, दैट डिपेंड्स। बेसिकली टिश्यू से नया प्लांट बनाया गया, सीड की जरूरत इसमें भी नहीं पड़ी। हमने टिश्यू को ना छोड़ दिया अलग अलग मीडियम्स में ग्रो करने के लिए। इसमें काफी ज्यादा ध्यान रखते हैं बेटा, जिस तरीके से देखो यहाँ पर ध्यान रखा जा रहा है। सबसे बड़ी बात है यहाँ पर प्रोटेक्शन दी जाएगी सारे के सारे प्लांट्स को, प्रोटेक्शन दी जाएगी सारे के सारे प्लांट्स को। वेंट्रिकुलर सिस्टोल तो हमने पढ़ा है ना अमन, सिस्टोली का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्शन। तो जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करते हैं that is known as ventricular systole. Cardiac cycle वाला सेशन जाकर देख लो एक बार NEEV उड़ान पे, उसमें जो 0.8 सेकेंड्स का आपने पढ़ा है कि सबसे पहले देखो, पहले तो वेंट्रिकल्स के अंदर ब्लड भरता है, फिर जब दोनों वेंट्रिकल्स के अंदर ब्लड भर जाते हैं और बाहर जाना होता है बेटा आर्टरीज के अंदर, वेन्स के अंदर, then they has the pressure, the contraction at that time is known as ventricular systole. ठीक है, टिश्यू कल्चर देख रहे हो किस तरीके से लैब्स में हो रहा है ये। Now we are heading to sexual reproduction. Sexual reproduction के अंदर दो पेरेंट्स इन्वॉल्व होते हैं, one is male and one is female. And इस दौरान भी क्या होता है, सेक्सुअल reproduction में दो पेरेंट्स हैं, सिर्फ और सिर्फ ह्यूमंस में नहीं, बहुत सारे organisms के अंदर ही होता है। And they are producing special cells which are known as sex cells या फिर जर्म सेल्स या फिर गैमीट्स। इतने सारे नाम है इसके, सेक्स सेल्स, जर्म सेल्स या फिर गैमीट्स। अब इसमें क्या है कि एक पेरेंट सेल, एक पेरेंट सेल अपना गैमीट बनाएगा, let's say he is the father, and एक फीमेल सेल अपना गैमीट बनाएंगी, let's just say she is the mother. So now father will produce sperms and mother will produce egg. ये इन्हीं इन्हीं की बॉडी में बनता है, एक दूसरे की बॉडी में नहीं बन सकता है। मतलब फादर सिर्फ स्पर्म्स भी बनाएंगे एंड मदर सिर्फ एग ही बनाएंगे। ये स्पर्म और एग स्पेशल सेल्स क्यों हैं, इनको मैं बार बार स्पेशल क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि बाकी सेल्स की तरह इनके अंदर 46 क्रोमोसोम्स नहीं होते, इनके अंदर ओनली एंड ओनली 23 क्रोमोसोम्स होते हैं। और जस्टिफाइड भी है यार, 23 ही होने चाहिए, क्योंकि ये दोनों फ्यूज करके नया सेल बनाएंगे। Sexual reproduction is very energy वाला प्रोसेस, क्योंकि सबसे पहले तो मेल और फीमेल अपनी बॉडी के अंदर स्पेशल स्पेशल सेल्स बना रहे हैं, उसके बाद वो सेल्स आपस में फ्यूज करते हैं, फ्यूज करने के बाद जाइगोट बनता है और वो जाइगोट अपनी जैसी बहुत सारी कॉपीज बनाता है और तब जाकर लास्ट में एक बड़ा सा ह्यूमन बनता है। बड़ा सा ह्यूमन से मेरा मतलब है एक इन्फेंट, बट वो इन्फेंट भी किससे आया है बेटा, एक डॉट जितने साइज के जाइगोट से आया है। वो जो एक सेल जिससे तुम बने हो, मैं बनी हूँ, सारे organisms बने हैं, वो मम्मी के अंदर सिर्फ और सिर्फ एक डॉट जितना सेल था और फिर बन जाता है कितने साइज का बेबी, एटलीस्ट मेरे, मेरे इतने हैंड जितना तो एक छोटा सा बेबी होता ही है ना। तो वो रिपीटेड सेल डिवीजन की वजह से बनता है। तो यहाँ पर दो प्रोसेसेस हो रहे हैं, देखो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो स्पेशल सेल बना, स्पर्म और एग, इनके अंदर 23 23 क्रोमोसोम्स थे, 23 और 23 आपस में फ्यूज कर जाएंगे, मिक्स कर जाएंगे। 23 प्लस 23 क्या आ जाएगा बेटा, 46। ये 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स होंगे जाइगोट के अंदर, मतलब जो दोनों की फ्यूजन से, स्पर्म और एग की फ्यूजन से बनता है, उसको हम जाइगोट बोलते हैं। इस पिक्चर के अंदर ध्यान से देखना, आपको जो स्विम करता हुआ दिख रहा है ये स्पर्म है, और ये जो बड़ा सा सेल दिख रहा है दैट इज एक्चुअली एग। दोनों के अंदर फ्यूजन हुई, दोनों के अंदर आपको एक क्रोमोसोम दिखा और इधर एक क्रोमोसोम दिखा, दोनों फ्यूज कर गए and then it will form zygote. अब ये जाइगोट एक तरीके से फोटोकॉपी करता है और 46 46 जैसे बहुत सारे सेल्स बना लेता है। 46 46 46 जैसे बहुत सारे सेल्स बना लेता है बेटा। If that is okay we can move ahead. नहीं, अभी सेशन एंड नहीं हुआ। So now we are starting with, नहीं नहीं क्लास खत्म नहीं हुई है, there was this issue which is now fixed. Significance, significance मतलब इंपॉर्टेंस। देखो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि एसेक्सुअल और सेक्सुअल reproduction में क्या ज्यादा बेटर है, क्या किसके ज्यादा एडवांटेजेस है, तो सेक्सुअल reproduction आंसर लेके आना, क्योंकि सेक्सुअल reproduction डाइवर्सिटी लेकर आता है। डाइवर्सिटी में कोई स्पीशीज आप, डाइवर्सिटी मतलब विभिन्नता, एक दूसरे से अलग अलग दिखना, एक दूसरे से ज्यादा कैपेबिलिटीज होना, that is also a part of diversity, है ना। अब डाइवर्सिटी में कोई एक स्पीशीज दूसरे से बेटर हो सकती है, कोई एक organism दूसरे से बेटर हो सकता है। अब डाइवर्सिटी से कंपटीशन आता है और कंपटीशन से स्पीशीज आगे की तरफ बढ़ पाती है, सर्वाइव कर पाती है। Am I visible? बच्चा पार्टी। हम्म, हम्म, हम्म। ठीक है। सो, अब इससे क्या होगा, नए नए वेरिएशंस निकल कर आएंगे जो कि एवोल्यूशन के लिए नेसेसरी है। बेसिकली एवोल्यूशन एक थियरी है जो ये प्रूफ भी देती है कि देखो हम ना काफी मतलब टाइम के साथ साथ इवॉल्व हुए हैं, नए नए organisms निकल कर आए हैं, नई नई स्पीशीज बनकर आई हैं, कंपटीशन बढ़ता है स्पीशीज के अंदर तो वो अडेप्ट करते हैं। जैसे अगर एक जगह से पत्ते खत्म हो गए छोटे प्लांट्स के ऊपर, तो बेचारे छोटे हाइट वाले जानवर तो मर जाएंगे, क्योंकि छोटे हाइट वाले सारे के सारे पौधे मर चुके हैं। अब जो अपनी नेक को एक्सटेंड करके लंबे लंबे पौधों तक जा रहे हैं वो फिर भी सरवाइव कर जाएंगे, क्योंकि उन्होंने ज्यादा कंपटीशन किया, उन्होंने एफर्ट्स करके लंबे प्लांट से अपना खाना अरेंज कर लिया है, तो वो ज्यादा सरवाइव कर पा रहे हैं ना। So this is the competition that happens between living organisms and धीरे धीरे इसी की वजह से एवोल्यूशन आता है। Let's move ahead. Significance of sexual reproduction, नई वेरिएशंस, नए कॉम्बिनेशंस बनकर आते हैं। ये परफेक्ट इलस्ट्रेशन है डिसाइड करने के लिए। आपको पता है हॉर्स का एवोल्यूशन भी हुआ था। अभी जो हमें आज हॉर्स दिखता है इतना बड़ा सा, वो पहले ऐसे छोटे से साइज का हुआ करता था। एंड हॉर्स किसी टाइम पर कार्निवोरस थे, ये भी थियोरी कहती है। धीरे धीरे वो इवॉल्व होने के बाद आज के टाइम जैसे दिखते हैं। Now we have to study sexual reproduction in flowering plants. यानी कि अगर सेक्सुअल reproduction पढ़ना है यार, दो पेरेंट्स तो होंगे ही होंगे, एक मेल होगा एक फीमेल होगा। So one is on one side there is the male plant and on another side there is the female plant. अब फ्लावर के अंदर चार वॉल्स होते हैं। देखो reproduction कौन करेगा प्लांट के अंदर, फ्लावर reproduction करता है। Flower is the part of the plant which is the reproductive organ. Flower is the reproductive organ. अब उसके अंदर चार वॉल्स होते हैं। एक सबसे बाहर वाला होता है जिसको हम कैलिक्स बोलते हैं। एक उसके अंदर वाला लेयर होता है जिसको हम कोरोला बोलते हैं। And then there is androecium which is the male part, and then there is gynoecium which is the female part. Whorl क्या होता है? ये जो मैंने इसे सर्कल्स बना दिए ना, इसको वर्ल बोलते हैं। अब सबसे पहले आप देखोगे कि फ्लावर के पार्ट के बाहर आपको ऐसे ग्रीन कलर के लीव्स दिख जाएंगे, ग्रीन कलर के लीव्स दिख जाएंगे आपको। फॉर एग्जाम्पल दिस वन, ये ग्रीन कलर का बाहर का लीफ है, इसको हम क्या बोलते हैं? सेपल, या फिर हम इसको कैलिक्स भी बोल सकते हैं। उसके बाद जो आपको इसके अंदर ऐसे कलरफुल सा पार्ट दिखेगा ना, अलग-अलग कलर के जो आपको पेटल्स दिखते हैं, यहाँ पर मैंने येलो कलर के बना दिए जैसे, इसको हम कोरोला या फिर पेटल भी बोलते हैं। पेटल ज्यादा कॉमन है, कोरोला सारे के सारे उस वर्ल को बोलते हैं, उस सर्कल को बोलते हैं जिसमें सारे के सारे कलरफुल पार्ट्स आ जाएंगे। देन क्योंकि हम यहाँ पर बाइसेक्सुअल फ्लावर बना रहे हैं, what is the meaning of bisexual flower? जिसके अंदर मेल और फीमेल दोनों पार्ट्स प्रेजेंट हो। तो यानी कि आपको यहाँ पर मेल पार्ट भी दिखेगा which is known as stamen, and दूसरा वेजिटेटिव प्रोपोगेशन करेगा अमन। जिसके पास फ्लावर नहीं होंगे वो कैसे reproduction करेगा? देयर आर डिफरेंट मेथड्स। देखो वेजिटेटिव प्रोपोगेशन भी हो सकता है क्योंकि सीड्स नहीं बनने हैं। दूसरा ना पार्थिनोकार्पी भी होता है जिसमें सीड्स के बिना ही फर्टिलाइजेशन हो जाती है एंड नए नए फ्लावर्स बन जाते हैं, नए नए प्लांट्स बन जाते हैं। वैसे अगर अ, अमन आपका देखा जाए तो क्योंकि सीड्स नहीं बन रहे हैं, गैमीट्स नहीं बन रहे, उनके अंदर फिर एसेक्सुअल reproduction होता है। सेक्सुअल reproduction हो रहा है मतलब फ्लावर्स बन रहे हैं, मेल और फीमेल टाइप के फ्लावर्स बन रहे हैं। Stamen is known as the male part, carpel या pistil is known as the female part. इनके और खतरनाक नाम भी है। स्टेमन को एंड्रोशियम भी बोलते हैं और कार्पल और पिस्टिल को गाइनोशियम भी बोलते हैं। नहीं, तब वो सेक्सुअल नहीं होगा अमन, तब वो एसेक्सुअल होगा। सेक्सुअल reproduction करना है then there will be different flowers, either bisexual और यूनिसेक्सुअल, वही गैमीट्स बनाएंगे और तभी जाकर सेक्सुअल reproduction होगा, क्योंकि सेक्सुअल reproduction में गैमीट्स बनने हैं और गैमीट्स किसके अंदर बनने हैं बेटा? फ्लावर के अंदर ही बनने हैं। एंड्रोशियम गाइनोशियम समझ आया? अब देखो अगर आप इस फूल को अंदर से झांक कर देखोगे तो सेंटर में आपको ऐसे एक फीमेल पार्ट दिखेगा, लाइक दिस।
ये जो ऊपर बल्ब जैसा स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है इसको हम स्टिग्मा बोलते हैं, लंबी सी ट्यूब को हम स्टाइल बोलते हैं और नीचे स्वोलन वाले हिस्से को हम ओवरी बोलते हैं। स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, ये तीनों के तीनों मिलकर कार्पल या पिस्टल बनाते हैं। उसके बाद इसी के साइड में से ऐसे फिलामेंट निकल रहे होते हैं। दीज लंबे लंबे threads are known as filaments और इनके ऊपर लगे हुए होते हैं बेटा anthers, like this, like this. Anthers का काम है पॉलन ग्रेन्स बनाना। एंथर्स का काम है पॉलन ग्रेन्स बनाना। पॉलन ग्रेन्स मेल पार्ट से बनते हैं और कार्पल या पिस्टल, इसका जो ये नीचे स्वॉलन वाला हिस्सा है ओवरी, इसके अंदर बेटा ओव्यूल्स पड़े हुए हैं, ओव्यूल्स। अब ये दो नाम मैं आपको क्यों बता रही हूँ, देखो ध्यान से। देखो फ्लावर्स के अंदर जो सेक्सुअल reproduction होना है वो गैमीट्स की वजह से होना है। अब पॉलन ग्रेन्स अपने मेल गैमीट बनाएगा और ओव्यूल्स फीमेल गैमीट बनाएगा। Is that clear? Pollen grains male gamete बनाएगा और ओव्यूल अपने अंदर फीमेल गैमीट कैरी करेगा बच्चों। ये आपका एनसीईआरटी का डायग्राम है। स्टिग्मा, स्टाइल, ओवरी, ओव्यूल आपको दिख रहा है, सेपल आपको दिख रहा है, पेटल दिख रहा है, एंथर दिख रहा है, फिलामेंट दिख रहा है। Next, how does it happen? तो सबसे पहले तो बेटा गैमीट्स बनेंगे, पॉलन ग्रेन के अंदर मेल गैमीट बनेंगे और ओव्यूल के अंदर फीमेल गैमीट बनेंगे। फिर दोनों का ना क्रॉसिंग कराया जाएगा, यानी कि पॉलिनेशन होगा एंड देन होगा डबल फर्टिलाइजेशन। चलो सबसे पहले ना फॉर्मेशन की बात करते हैं कि फॉर्मेशन होता कैसे है। फॉर्मेशन प्रोसेस आपको पूरा नहीं पढ़ना है क्लास टेंथ में, बट आपको पता है कि पॉलन ग्रेन बनाने वाला है मेल गैमीट, पॉलन ग्रेन बनाने वाला है मेल गैमीट। क्लास इलेवेंथ में आप पूरा प्रोसेस पढ़ोगे कि ये कैसे होता है। फीमेल के अंदर ओव्यूल बनाने वाला है फीमेल गैमीट। मान लो मेल और फीमेल गैमीट अब बन चुके हैं, अगर इनको एक जगह से दूसरी जगह जाना है या मिलना है आपस में, तो पॉलिनेशन इज द प्रोसेस जो हेल्प कराता है दो फ्लावर को आपस में मिलने में। अब पॉलिनेशन को समझने से पहले ना आपको कुछ बातें पता होनी चाहिए। If the flower is bisexual, just like this, ये एक बाइसेक्सुअल फ्लावर है। अगर इस तरीके से फ्लावर है और बाइसेक्सुअल, तो एंथर्स अपने पॉलन ग्रेन्स बनाएगा और बहुत ही आसानी से इसके ऊपर फेंक देगा।
बहुत ही आसानी से पॉलन ग्रेन्स आ जाएंगे ना स्टिग्मा के ऊपर। अगर यूनिसेक्सुअल फ्लावर है उसमें ज्यादा पॉलिनेशन की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि एक कहीं दूर प्लांट पड़ा हुआ होगा मेल का और कहीं दूर प्लांट पड़ा हुआ होगा फीमेल का। Alright, so pollination means transfer of pollen grains from the stamen to the stigma is called as pollination. Stamen से स्टिग्मा तक जाना पॉलन ग्रेन्स का पॉलिनेशन कहलाता है। अब ये दो तरीके से हो सकता है। सेल्फ पॉलिनेशन, सेल्फ पॉलिनेशन के अंदर एक ही प्लांट में यार आपस में पॉलन ग्रेन्स ट्रांसफर हो जाते हैं। मान लो ये एक प्लांट है, इसके ऊपर यहाँ एक फूल है और यहाँ एक फूल है और यहाँ एक फूल है, ठीक है। तो इसके पॉलन ग्रेन्स आपस में जा रहे हैं तो भी सेल्फ, इसके पॉलन ग्रेन्स उड़कर दूसरी तरफ जा रहे हैं तो भी सेल्फ, इसके पॉलन ग्रेन्स उड़कर यहाँ आ रहे हैं तो भी सेल्फ पॉलिनेशन होगा। क्रॉस पॉलिनेशन क्या होता है? क्रॉस पॉलिनेशन में ये एक फ्लावर है, दूसरे प्लांट का फ्लावर है, इसके पॉलन ग्रेन्स उड़कर बेटा दूसरे फ्लावर तक जाएंगे, that is known as cross pollination. अब एग्जाम्पल्स देख लो, peanuts, wheat, rice, apricots, tomatoes, ये सारे के सारे सेल्फ पॉलिनेशन करते हैं। क्रॉस पॉलिनेशन देखो, यहाँ पर सारे के सारे अलग अलग प्लांट्स लगे हुए हैं और ये बीज वगैरह हेल्प कर रहे हैं देखो पॉलिनेशन करने में। एक प्लांट से दूसरे प्लांट तक अगर जा रहे हैं pollen grains, that is known as cross pollination. For example there is maize, corn, squash, broccoli, ये सारे के सारे क्रॉस पॉलिनेशन करते हैं। Next is agents of pollination. Agents मतलब पॉलिनेशन कराने वाले लोग, मतलब आप स्पेशली हमारी तरीके से तो काम नहीं कर रहे हैं लोग, बट बर्ड्स हेल्प कराती है पॉलिनेशन करने में। और अगर इंसेक्ट्स है वो एक फूल के ऊपर बैठ रहा है तो उसकी लेग से ना पॉलन ग्रेन्स चिपक जाते हैं और जहां जहां वो उड़ता हुआ जाएगा वो पॉलन ग्रेन्स बिखेरता हुआ जाता है, फैलाता हुआ जाता है हर जगह। एनिमल्स भी यार जंगल में इधर उधर मूव करते रहते हैं तो उनकी स्किन के ऊपर पॉलन ग्रेन्स चिपक जाते हैं, फिर वो जहां जहां मूव करेंगे जंगल में वो पॉलन ग्रेन्स को बिखेरते जाएंगे। So they have a very important role. ये सारे के सारे लिविंग एग्जाम्पल्स मैंने आपको दिए, इनको हम बायोटिक एजेंट्स बोलते हैं। बायो में बायोटिक का मतलब क्या होता है बेटा? Living. Biotic means living. Abiotic में देखो विंड और वाटर की हेल्प से ये हो सकता है। विंड और वाटर एबायोटिक एजेंट्स का काम करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह फैला देते हैं पॉलन ग्रेन्स को। Next we have to study fertilization. Fertilization भी हमने कौन सी पढ़नी है? बेसिकली डबल फर्टिलाइजेशन पढ़नी है। डबल फर्टिलाइजेशन क्यों बोला जाता है प्लांट्स को? देखो देखते हैं।
डबल फर्टिलाइजेशन को समझने से पहले आपको पता चलना चाहिए कि एक पॉलन ग्रेन के अंदर क्या होता है। मान लो मैंने एक पॉलन ग्रेन बना लिया। पॉलन ग्रेन एक पाउडर जैसा होता है, पाउडर जैसे सब्सटेंसेस होते हैं। एक पॉलन ग्रेन के अंदर देखना है तो आपको माइक्रोस्कोप की जरूरत पड़ेगी। तो ये जो पॉलन ग्रेन है ना, इसके बाहर की कवरिंग दुनिया की सबसे हार्डेस्ट मटेरियल से बनी हुई होती है, जिसको स्पोरोपोलेनिन बोलते हैं। ये पॉलन ग्रेन की आउटर कवरिंग है और ये इसको कोई एंजाइम नहीं है अभी तक जो स्पोरोपोलेनिन को डाइजेस्ट कर सके। ये इसको ऐसे प्रोटेक्ट करके रखता है आउटर कवरिंग से, बट एक जगह से ये ओपन होता है बेटा, एक जगह से ये ओपन होता है ताकि चीजें अंदर बाहर जा सके। From one side it is completely open. Now one pollen grain has two male gametes. एक पॉलन ग्रेन के अंदर कितने मेल गैमीट्स होते हैं? दो। ये पहला और ये दूसरा, ये पहला और ये दूसरा। One pollen grain has two male gametes. Will you be able to remember this? One pollen grain has two male gametes and these are non-motile. ये मूव नहीं कर सकते हैं एक जगह से दूसरे जगह, खुद मूव नहीं कर सकते। जैसे मेल्स के अंदर स्पर्म्स जो हैं those are motile, वो अपने आप स्विम कर जाएंगे, बट इनके पास स्विम करने के लिए कुछ भी नहीं है, they are non motile. Next you need to understand कि ये जो हमने ओव्यूल बनाया है, ओवरी के अंदर ओव्यूल होता है, ओव्यूल के अंदर बेटा एम्ब्रियो सैक होता है, ओव्यूल के अंदर एम्ब्रियो सैक होता है। Now what does this embryo sac do? Embryo sac के अंदर ना सात सेल होते हैं, सात। Embryo sac has seven cells. What are those seven cells? ऊपर की तरफ होंगे तीन एंटीपोडल सेल्स, वन टू थ्री, नीचे की तरफ होंगे ऐसे दो सिनर्जिड्स, और बीच में पड़ा हुआ होगा एक एग सेल, और सेंटर में पड़ा हुआ होगा सेंट्रल सेल, सेंटर में पड़ा हुआ होगा सेंट्रल सेल। मैंने आपको बताया ना सात सेल्स होते हैं, ऊपर तीन हो गए जिनको एंटीपोडल सेल्स बोलोगे, नीचे दो हो गए जिनको सिनर्जिड्स बोलोगे, बीच में एक अलग कलर दे देती हूँ मैं इसको, इसको हम बोलेंगे एग सेल, और सेंट्रल सेल सेंटर में प्रेजेंट हो जाएगा। हो गए ना टोटल सात, तीन ऊपर एक ये चार पांच छह सात, नाम भी दे देते हैं, देखो नंबरिंग देते हैं one two three four five six and seven. अब ये क्यों है इतने सारे सेल्स अभी नहीं पढ़ना है आपको, सिर्फ डबल फर्टिलाइजेशन समझना है। डबल फर्टिलाइजेशन क्या होता है? देखो पॉलन ग्रेन के अंदर दो मेल गैमीट थे, फीमेल्स के अंदर सेवन ऐसे सेल्स पड़े हुए होते हैं फीमेल गैमीट के अंदर। अब आखिर फ्यूजन होगी तो होगी किसकी? दोनों मेल गैमीट्स फ्यूज करेंगे, बट यहाँ पर तो सात सेल्स हैं तो किसके साथ फ्यूज करेंगे? एक मेल गैमीट फ्यूज करेगा बेटा सेंट्रल वाले सेल के साथ, और दूसरा मेल गैमीट फ्यूज करेगा एग सेल के साथ।
एक फ्यूज करेगा सेंट्रल सेल के साथ और दूसरा फ्यूज करेगा एग सेल के साथ। क्योंकि दो जगह फर्टिलाइजेशन हो रही है इसलिए हम डबल फर्टिलाइजेशन इसको बोलते हैं। अब सवाल ये है, ऐसा क्यों होगा? देखो बेटा, एक मेल गैमीट जो एग सेल के साथ फ्यूज कर रहा है इसको तो हम सिनगैमी बोलते हैं, fusion of two, uh, gametes, male gamete and female gamete, इसको हम सिनगैमी बोलते हैं क्योंकि ये दो गैमीट्स आपस में फ्यूज कर चुके हैं। और ये बनाएगा जाइगोट, ये बनाएगा जाइगोट। और यार फर्टिलाइजेशन के बाद जाइगोट ही तो बनता है, तो ये तो हो ही रहा था। ये ऊपर वाली फर्टिलाइजेशन क्यों हुई, सेंट्रल सेल के साथ क्यों फर्टिलाइजेशन हुई? क्योंकि ये जाइगोट अभी अपना खाना खुद नहीं बना सकता और ना ही अपने पेरेंट के साथ अटैच रहने वाला है। एनिमल्स के अंदर बच्चे जो होते हैं जब तक वो डिलीवर नहीं हो जाते तब तक मदर के अंदर रहते हैं और प्रोटेक्टेड रहते हैं। यहाँ पर ये जाइगोट बेचारा खुद तो फोटोसिंथेसिस कर नहीं सकता, ना ही अभी सीड बनाए, तो इसको सारा का सारा न्यूट्रिशन ऊपर वाली फर्टिलाइजेशन से मिल जाता है, जिसको हम बोलते हैं एंडोस्पर्म। ये एंडोस्पर्म इस जाइगोट को न्यूट्रिशन देने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। class 10th में इतना डिटेल में नहीं दिया हुआ है सब कुछ, बट डबल फर्टिलाइजेशन पे क्वेश्चन आता है तो आपको पता होना चाहिए that what is double fertilization, how it is taking place. Is that clear? One male gamete fuses with the two polar nuclei and it forms, it is called as triple fusion. Other male gamete fuses with the egg cell and this process is known as syngamy. इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं बेटा? सिनगैमी बोलते हैं। Moving ahead, post fertilization. Post fertilization यानी कि फर्टिलाइजेशन के बाद क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं, फर्टिलाइजेशन के बाद क्या हो जाता है। देखो सबसे पहले तो आपका जाइगोट बन गया, जाइगोट बदल जाएगा एम्ब्रियो के अंदर। जाइगोट किसमें चेंज हो जाएगा? एम्ब्रियो के अंदर। और एंडोस्पर्म बन गया था, एंडोस्पर्म फॉर्मेशन भी हो रही थी। नेक्स्ट व्हाट विल हैपन, ये जो ओव्यूल्स रह गए थे वो सीड में चेंज हो जाएँगे, ओवरी बन जाएगी फ्रूट के अंदर बेटा। Ovules will change into seeds. Ovule के अंदर ही तो फर्टिलाइजेशन हुई थी, वो जो मैंने बड़ा सा सर्कल बनाया था ये ओव्यूल ही तो था, इसी के अंदर फर्टिलाइजेशन हुई थी। जो फर्टिलाइजेशन हो जाएगी, अब ये जाइगोट बना, एम्ब्रियो बना, फिर सीड बन जाएगा। और जो ओवरी थी जिसके अंदर ये सारे ओव्यूल्स पड़े हुए थे वो ओवरी फ्रूट बना लेंगे, वो ओवरी फ्रूट बना लेंगे।
बाकी सारे प्लांट के पार्ट्स गिर जाते हैं, बाकी सारे के सारे प्लांट के पार्ट्स विदर ऑफ हो जाते हैं, फॉल कर जाते हैं पेड़ से और इम्पोर्टेंट नहीं होते, काम के नहीं होते। फ्लावर के सारे के सारे पार्ट्स, जैसे आपने कोरोला पढ़ा था, then you studied about calyx, all those will be withered off, will fall off from the parent plant. Next you have to study seed germination की सीड कैसे जर्मिनेट होता है। मान लो ये एक सीड है, ठीक है, इसके बाहर की एक प्रोटेक्शन लेयर होगी जिसको हम सीड कोट बोलते हैं। बाहर जो सीड की कवरिंग है उसको क्या बुलाओगे तुम? सीड कोट बुलाएँगे। इसके अंदर जो व्हाइट व्हाइट सारा पड़ा हुआ होता है इसको न्यूट्रिशन देने के लिए उसको कॉटिलिडन बोलते हैं। और इसके बीच में से ना एक एम्ब्रियो एक्सिस भी निकल रही होती है जो फ्यूचर में यार यहाँ से स्टेम निकालेगी और नीचे की तरफ से रूट को ग्रोथ देगी। तो बेसिकली एम्ब्रियो एक्सिस से ऊपर की शूट और रूट निकल रहे होते हैं। And we say that seed is the final product of sexual reproduction. Seed final product है सेक्सुअल reproduction का। Next is human reproduction which we are going to discuss in further class. हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे कि यार what is human reproduction and how does it happen. This is very very important topic and हम डिसीजेस भी करने वाले हैं। अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि क्विज कार्निवल क्या है। unacademy के ऊपर बेटा क्विज कार्निवल चल रहा है जिसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। आपको unacademy ऐप डाउनलोड करनी है, वहाँ पर Special Classes चल रही हैं। Special Classes में you will get to know that quiz is going on. आपको स्पेशल क्लास में पार्टिसिपेट करना है और क्विज में पार्टिसिपेट करना है। बेसिकली अगर आपकी फर्स्ट या सेकंड रैंक आती है तो आपको 50% स्कॉलरशिप का मौका मिलता है, और अगर 3 से 20 के बीच में आपकी रैंक आती है तो आपको 30% सीधा स्कॉलरशिप का मौका मिलता है। So you all have a lot of potential. And अगर आपकी अभी तैयारी भी नहीं है तो मेक श्योर कि आप क्विज में पार्टिसिपेट करो, क्योंकि आपको पता चलेगा ना कि यार आप कहाँ स्टैंड करते हो, कितने बच्चों के साथ आपका कॉम्पिटिशन होने वाला है। क्योंकि ये फोर्थ ऑफ अप्रैल तक ही है तो हरी आप जल्दी से इसमें पार्टिसिपेट करो ताकि आपके प्लस के Subscriptions के ऊपर इतना हाई परसेंट ऑफ आपको मिल जाए। For any CBSE subscriptions you are trying to get, use my code SANA100 जो आपको इतना ज़्यादा डिस्काउंट दिलाएगा। For any code reference you are going to use this code ताकि आपको हाई डिस्काउंट मिल सके। Thank you so much. I will see you tomorrow at 4 PM again so that we can.